दोस्तों देखिए हम लोग खेत में आ गए हैं फ्रेंड्स, और ये तीन डिब्बा में कितना हो गया?
6 KG।
6 KG। तीन डिब्बा हमें डाला, तीन डिब्बा हमें डाला, हाथों से फूट जाई। हेलो दोस्तों, देखिए फ्रेंड्स हम लोग आ गए हैं मक्की के खेत में और चल रहे हैं। देखिए हम खाद ले लिए हैं फ्रेंड्स, ये देखिए ये बहुत बारीक खाद है और अपने मक्की के खेत में डाल रहे हैं। आ जाओ जल्दी, बहुत मुश्किल है। अब मक्की हमारा इधर का खेत पहले हम लोग घास निकाल दिए हैं दोस्तों, ये बहुत अच्छा आ रहा है मक्की का खेत। आइए दिखाते हैं। ये दोस्तों इससे भी अच्छा है हमारा खेत मक्की का। ये देखिए ये हमारे बराबर हो गया है, बहुत बड़ा। आ जाओ जल्दी जल्दी से, आओ जल्दी जल्दी से, गिर ना जाना। <laughs> मेरी बेटी पकड़ कर रखी है फ्रेंड्स मोबाइल। ये देखिए दोस्तों ये हम लोग का खेत है। अभी खाद यूरिया इसमें कभी नहीं मारे हैं। अभी देखिए कितना बड़ा हो गया, सारे खेत से बड़ा हो गया है। क्या पुकी केचुली, ये देखिए फ्रेंड्स कितना बड़ा सांप का केचुली सब, ये कोबरा का है। देखिए जंगल कितना बड़ा है। यहाँ से आ जाइए। लगता है सब लोग खेत में अपने अपने खाद दे चुके हैं, हमारा ही बाकी है फ्रेंड्स खाद देना। इसीलिए हम लोग बहुत मुश्किल से बहुत टाइम के बाद में हम आए हैं। कम से कम लगभग एक महीना से ज़्यादा हो गया है फ्रेंड्स। देखिए बाप रे पूरा अंधेरा हो गया है रे खेत में। हैं अब का होई? हाँ दोस्तों ये तो बहुत अंधेरा हो गया है हमारे खेत में, बहुत ज़्यादा ये घन हो गया है ये सब। ये तो ये बजरा है, देखिए ये भैंस को खिलाने के लिए लगाए हैं। ये भी बजरा है, देखा ये भैंस को खिलाने के लिए लगाए हैं फ्रेंड्स। तो बहुत मुश्किल है, मुझे तो अंदाजा नहीं था कि हमारे खेत में इतना ज़्यादा हो जाएगा मक्की और इतना बड़ा, मेरे इतना बड़ा हो गया।
अब स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स यूरिया छींटना खेत में, और मक्की के ऊपर ऊपर ही छींटना पड़ेगा क्योंकि नीचे नीचे तो दूर तक जाएगा नहीं और खाद एक ही नज़दीक में गिर जाएगा तो हमारे खेत को नुकसान होगा, इसीलिए ऊपर ऊपर से डाल रहे हैं। बारिश का मौसम है और बारिश होगा तो हमारा यूरिया खाद जितना भी है सब पिघल के सब ज़मीन में चला जाएगा और खूब मस्त हमारा खाद का काम आएगा। तो हमारा मक्की का खेत तो बहुत सुंदर है, लेकिन देखिए ऊपर वाला चाहे तो बस उससे भी सुंदर हो जाएगा। बस कठिनाई ऐसी बात का है कि इसको खेत से निकालना पड़ेगा, काट काट के चारा खिलाना पड़ेगा भैंसों को जो चारा के लिए डाले हैं। और मक्की भी थोड़ा घना है, उसको भी काट के निकालना पड़ेगा।
तो भाई भी आ गया हमारा। अब दोनों भाई जल्दी जल्दी से हम लोग पूरा खेत में अपना खाद डाल देंगे। खाद डालने के बाद में हमारा 4 खेत है फ्रेंड्स, वो भी हमारा नहीं है दोस्तों, ये हम लोग आधे आधे पे रोपते हैं। ये खेत किसी दूसरे जमींदार का है, हम लोग बटैया रोपते हैं, बटैया बोलते हैं इसको। तो आप लोग वीडियो में बने रहें फ्रेंड्स। देखिए हम लोग डालते हैं और ये खाद भी आधार कार्ड से मिल रहा है फ्रेंड्स। हमारे नाम पे तो ज़मीन है नहीं इस ये खेती का, मगर फिर भी लेकर आना पड़ता है। क्या करेंगे फ्रेंड्स, यही सिस्टम है हमारे यहाँ। और खेती नहीं है तो पेट के लिए तो कुछ तो करना ही पड़ेगा दोस्तों। ये देखिए कैसे हमारा खाद जा रहा है खेतों में, पत्ते के ऊपर ऊपर से जा रहा है सब। बहुत हल्का ही मार रहे हैं फ्रेंड्स, क्या करेंगे, हल्का हल्का ही मारते जाएंगे मारते जाएंगे, जो पिघल पिघल के अंदर सब चला जाएगा नीचे। देखिए कितना मज़ा आ रहा है, देखिए क्या मस्त यूरिया है, बहुत बारीक यूरिया है। ये खेती दोस्तों 5 कट्ठा है, 5 कट्ठा ये लगाए हुए हैं। एक खेत 5 कट्ठा है, एक खेत और 5 कट्ठा है, एक खेत और 4 कट्ठा है, ऐसे ही है फ्रेंड्स। चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें फ्रेंड्स, और वीडियो को लाइक भी कर दे मेरे प्रिय मित्रों। तो देखिए हम लोग बस ये खेत ख़त्म ही करने वाले हैं और आप वीडियो में बने रहें, क्योंकि हम चल रहे हैं एक दूसरा भी खेत में। वो हमारे खेत में बहुत ज़्यादा घास हो गए थे फ्रेंड्स, इसीलिए हम लोग उसको ज़्यादा बड़ा नहीं कर पाए हैं। और ये
दोस्तों बहुत दिक्कत हो रहा है फ्रेंड्स, बहुत दिन के बाद आए हैं हम, तो लगता है इसमें डूब जाएंगे। हैं, हमारा बेटी <laughs> डूब गई है, कैमरा पकड़ के रखी है इसी के अंदर, खेत के अंदर। तो इतना बड़ा हो गया है मक्की, हमें तो अंदाजा नहीं था। जो सबसे मतलब मारा हुआ मक्की था दोस्तों, जो 10 दिन लेट बीज लगाए थे, उसी में हम लोग घास निकालने के लिए चक्कर में फंसे हुए थे, इसीलिए हम लोग इधर आ नहीं सके। देखिए मैं भी डूब रहा हूँ इसी में। दोस्तों वीडियो में बने रहे आप लोग, और छोटा वाला खेत में चलते हैं तो आपको दिखाते हैं, बहुत बड़ा हो गया है। बताइए दोस्तों हम लोग कितना बिजी हैं, अकेला कितना कितना खेत देखेंगे दोस्तों। सब लोग खाद मारते हैं, एक एक फुट एक एक हाथ का होता है दोस्तों तब। और देखिए हम लोग का नसीब इतना बड़ा बड़ा हो गया है, फिर हम लोग को खाद मारने का भी टाइम नहीं मिल रहा है। अकेला मम्मी क्या क्या करे फ्रेंड्स, और मुझे तो पता ही है आप लोगों को, मुझे तो और फुर्सत नहीं मिल रहा है। और इसमें डर भी लग रहा है कि ये खड़ा होने का जगह नहीं दोस्त। देखिए किधर खाद देंगे हम, बेटी बाहर बाहर आ जाओ उधर, बहुत मुश्किल है फ्रेंड्स। हद से ज़्यादा मक्की ये बड़ा हो गया है, और इसको भैंस के चारा के लिए बहुत ज़्यादा बाजरा और जवार डाल दिए हैं खेत में।
तो किनारे किनारे से मार लेने दो, बहुत मुश्किल है यार। आ जाओ आ जाओ, आपको दोस्तों पूरा खेत घुमा देते हैं फ्रेंड्स। <laughs> आप लोग कमेंट कीजिएगा दोस्तों, हमारा ये यूरिया डालने का तरीका अच्छा है या कैसे डालते हैं आप लोग। घर में हमारे कोई नहीं है बड़े डालने वाले, पापा हैं तो वो खेत में आते नहीं हैं, वो अपना ड्यूटी में रहते हैं, सब्जी बेचते हैं फ्रेंड्स, वही इसीलिए नहीं आ पाते हैं। अब तो खेत से घास निकालने में ही बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा हम लोग को। एक तरफ से मार बाबू। देखिए दोस्तों ये यूरिया देखिए कितना ज़्यादा पाउडर है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा पाउडर है। और ये देखिए हमारे खेत का घास, ये देखिए अभी घास निकाल नहीं सके हैं सर दोस्तों, सकान नहीं हुआ। देखिए ये पूरा घास ही घास है। ये सिर्फ दो खेतों में फ्रेंड्स घास निकाल पाए थे मैं और माँ मिल के, एक एक घंटा सुबह में काम करके। और ये खेत का और एक और उधर खेत है वो पोल वाला बाउंड्री वाला, उसमें नहीं निकाल सके थे। दिखाते हैं, उधर भी चलते हैं फ्रेंड्स। इसको ऐसे ही मार देते हैं खाद, क्या करेंगे, घास नहीं निकाल सके हैं, मार देते हैं, जितना होगा उतना होगा। ठीक है दोस्तों, मजबूरी है अब तो। इसमें एक बार बारिश हो गया था फ्रेंड्स, बारिश बहुत ज़्यादा हो गया था, इसीलिए इस खेत को घास नहीं निकाल पाए थे, पूरा पानी लग गया था। अब घास और मक्की या जवार दोनों साथ में होगा तो घास भी खाएगी भैंस, मक्की अगर बूटा हो जाएगा तो हम लोग खा लेंगे, और नहीं होगा तो बस क्या मुश्किल है, जितना होगा उतना होगा। इधर दिखा दो, इधर दिखा दो, घास दिखा दो, इधर से आकर अंदर नजदीक से दिखाओ। ये सब घास देखो दोस्तों, मक्की नहीं दिख रही है खेत में, सिर्फ घास ही घास है, पूरा घास ही घास। यह देखो घास कितना निकाल निकाल के सब रास्ते पे फेंक रही है। तो भैंस के लिए, भैंस का भी पेट खराब हो गया है, भैंस पतला पतला टट्टी कर रही है। <laughs> कितना घास खिलाएंगे, <laughs> सब रास्ते पे फेंक रहे हैं। इधर थोड़ा निकाल दिए हैं घास, देखिए दोस्तों इधर कैसा लग रहा, इधर घास निकाल चुके हैं। इधर का मक्की थोड़ा अच्छा दिख रहा है, देखिए फ्रेंड्स, ये इधर घास निकाल पाए हैं, आज इधर नहीं निकाल पाए हैं, उधर मतलब खत्म हो गया है।
देखिए दोस्तों फ्रेंड्स, एक ये रहा खेत, इसका तो घास निकाल दिए हैं बहुत मुश्किल से। बहुत चिकनाहट आ रहा है फ्रेंड्स, हाथ में बहुत चिपचिपा हो रहा है और अंधेरा भी हो गया है। देखिए दोस्तों, हमारे यहाँ बस ये लास्ट है समय, इसके बाद पूरा अंधेरा हो जाएगा फ्रेंड्स। तो इसके लिए बाय बाय फ्रेंड्स, मिलेंगे एक नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए लव you.